फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ में एक ऐसा डाइट प्लान शेयर करने वाली हूँ जिसको लेने से आपका दो दिन में दो किलो तक वजन कम हो जाएगा। जी हाँ, ये बात सुनने में शायद आपको उतनी कन्वेंशनल नहीं लग रही होगी या आपको शायद विश्वास नहीं हो रहा होगा, लेकिन अगर आप इस डाइट प्लान को सिर्फ दो दिन फॉलो करते हैं तो इससे आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। क्या खाना है, कितनी क्वांटिटी में खाना है, कब खाना है, साथ में वीडियो में आगे मैं ये भी बताऊंगी कि किन लोगों का वजन जल्दी कम होगा और किन लोगों के वजन को कम होने में टाइम लगेगा। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। अगर आप मेरे चैनल पे बिल्कुल पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि इस तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लगातार मेरे चैनल पे आते रहती हैं। फ्रेंड्स देखिए, अगर आप जल्दी वजन कम करना चाहते हैं ना, तो आपको दो चीज़ों पे फोकस सबसे ज़्यादा करना चाहिए। पहला है फाइबर, यानी कि आपके खाने में फाइबर का अमाउंट अच्छा होना चाहिए, और दूसरा है प्रोटीन। इन दोनों ही चीज़ों को मैंने अपनी इस डाइट में बहुत अच्छे से सेटल किया है। तो इस डाइट प्लान को आप एज इट इज़ फॉलो करेंगे तो आपको डेफिनेटली बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो मैं आपको यहाँ पे दो दिन का प्लान बता रही हूँ, ध्यान से सुनिएगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं हमारा डे वन। डे वन की शुरुआत आपको करनी है ज़ीरा वाटर के साथ में। अगर आपको ज़ीरा वाटर सूट नहीं करता तो आप प्लेन सादा गर्म पानी आप ले सकते हैं। ज़ीरा वाटर कैसे बनाना है? ज़ीरा वाटर बनाने के लिए आपको आधा चम्मच जीरे को रात में भिगो के रख देना है किसी चीनी मिट्टी के कप में या तो किसी कांच के गिलास में, एक गिलास पानी में, ठीक है। सुबह उठ के आपको दो ग्लास पानी गर्म करना है। ये पानी आपको गर्म नहीं करना है, बल्कि इसके अलावा आपको दो ग्लास पानी अलग से गर्म करना है और उसमें आपको इस पानी को मिला देना है, जो जीरा वाटर है इसको मिला देना है। और फिर ये टोटल आपका करीब तीन ग्लास पानी बन जाएगा और फिर ये आपको तीन ग्लास पानी पीना है। अगर आप सुबह सुबह तीन ग्लास पानी नहीं पी पाते हैं तो आप एक ग्लास पानी को तेज़ गर्म कीजिए और उसमें आप इस एक ग्लास पानी को मिला लीजिए। इस तरह से दो ग्लास पानी आपको पीना है, ठीक है। तो दिन की शुरुआत हो गई। कब पीना है? जैसे ही आप सुबह सो के उठेंगे, अगर आप पाँच बजे सो के उठते हैं तो आपको ये पाँच बजे ही पीना है, छः बजे सो के उठते हैं तो आपको ये छः बजे ही पीना है। जिस वक्त भी आप सो के उठेंगे बिना ब्रश के सबसे पहले आपको ये पानी पीना है। जो जीरा आपने भिगो के रखा था उस जीरे को अगर आप चबा चबा के खा सकते हैं तो इसको चबा के आप ज़रूर खा लीजिए, ठीक है। मान लीजिए आपने पानी सुबह छः बजे पिया है, इसके बाद सुबह सात बजे आपको खाने हैं चार भीगे हुए बादाम, जिसको आपको छीलना है और उनको खाना है, प्लस एक अखरोट वॉलनट। ये दोनों ही चीज़ें आपको रात को भिगो के रख देनी है और सुबह छील के बादाम खाने हैं और साथ में आपको अखरोट खाना है। जो बादाम होते हैं ये एनर्जी का बहुत अच्छा सोर्स होते हैं, गुड फैट्स इसके अंदर होते हैं। हमारी एनर्जी को सुबह सुबह बूस्ट करने के लिए बहुत अच्छी चीज़ होती है। बजाय कि आप एनर्जी को बूस्ट करने के लिए या अपने आप को रिफ्रेश करने के लिए आप चाय या कॉफ़ी पिएँ, उससे अच्छा है कि आप सुबह सुबह नट्स खाएँ। इससे अच्छा एनर्जी का सोर्स आपके दिन की शुरुआत के लिए कुछ और हो ही नहीं सकता है, ठीक है। तो ये हो गई आपके दिन की शुरुआत। अब आ जाते हैं हमारे ब्रेकफास्ट पे। अगर आप सुबह छः बजे उठे हैं, छः बजे आपने पानी पिया, सात बजे आपने नट्स खा लिए हैं, तो अब करीब साढ़े आठ बजे आपको आपका ब्रेकफास्ट लेना है। और पहले दिन के ब्रेकफास्ट में आपको लेना है वन बाउल पपाया, लगभग 200 ग्राम पपीता आपको लेना है। पपीता अच्छी तरह से पका होना चाहिए, अच्छे से वॉश करने के बाद ही पपीता आपको कंज्यूम करना चाहिए, क्योंकि पपीते को पकाने के लिए इसमें काफ़ी तरीके के केमिकल्स का यूज़ किया जाता है। इसीलिए अगर आप कच्चा पपीता खाते हैं जो कि अच्छे से पका हुआ नहीं है तो उससे आपको पेट दर्द हो सकता है, या फिर अगर आप पपीते को अच्छे से वॉश नहीं करते हैं, अच्छे से पील नहीं करते हैं तो भी आपको नुकसान दे सकता है। तो करीब 200 ग्राम पपीता आपको अपने ब्रेकफास्ट में लेना है। इस पर आपको कुछ भी स्प्रिंकल करने की ज़रूरत नहीं है, नमक नींबू कुछ नहीं डालना है, सिंपल फॉर्म में एज इट इज़ आपको लेना है। पपीता फाइबर का बहुत अच्छा सोर्स है और जब आप इसको सुबह सुबह खाते हैं तो ये आपके पेट को क्लीन करने के लिए भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। तो आज का ब्रेकफास्ट हो गया आपका पपाया, ठीक है। इसके बाद आपने साढ़े आठ बजे अपना नाश्ता कर लिया। इसके बाद करीब 11 से साढ़े ग्यारह बजे के आसपास आपको लेना है वन प्लेट सैलेड। जी हाँ, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि ये जो हमारा डाइट प्लान है ये हमारा फाइबर में काफ़ी रिच है, तो आपका जो पपीता है उस पर भी फाइबर अच्छी अमाउंट में आपको मिल गया। प्लस अभी आपको लेना है एक प्लेट सलाद। सलाद में आपको खीरा लेना है, एक गाजर लेनी है और एक टमाटर लेना है। तीनों चीज़ें एक एक आपको कट करनी है। इतने में आपका जो प्लेट है वो आपका बन जाएगा सैलेड का। ये आपको लेना है। इसके टेस्ट को अगर आप इन्हेंस करना चाहते हैं तो एक चुटकी आप इसमें काले मिर्च और प्लस आधा नींबू का रस इस सलाद के ऊपर निचोड़ के आप खा सकते हैं। नमक आपको इसके ऊपर से स्प्रिंकल नहीं करना है। तो ये हो गया आपका सलाद। अब आ जाती है बारी हमारे लंच की। सलाद खाने के आधे घंटे के बाद आपको लंच करना है। अगर आपने साढ़े ग्यारह बजे सलाद खाया है तो बारह से साढ़े बारह बजे तक आपको अपना लंच ले लेना है। आज का जो हमारा लंच होगा इसमें आपको लेनी है दो रागी की रोटी या तो दो बेसन की रोटी, कोई भी अपनी पसंद की आप रोटी ले सकते हैं। जो भी आप रोटी बना रहे हैं वो आपको 50 ग्राम आटे से बनानी है, यानी कि एक रोटी को बनाने के लिए आपको 50 ग्राम आटे का यूज़ करना है, उससे बड़ी रोटी आपको नहीं बनानी है। तो दो आपने रोटी ले ली, रोटी सिर्फ रागी या तो बेसन की ही होनी चाहिए। इसके अलावा आपको कोई और रोटी, स्पेशली गेहूँ की रोटी आपको नहीं लेनी है। साथ में आपको लेनी है एक कटोरी दही। दही प्रोटीन का बहुत अच्छा सोर्स है, साथ ही साथ हमारे गट health के लिए भी बहुत ज़रूरी है। बेसन और रागी जिनकी हम रोटियां ले रहे हैं दोनों ही प्रोटीन का बहुत अच्छा सोर्स है। गुड अमीनो एसिड इसमें होते हैं जो कि हमारे डाइजेशन को बेटर करते हैं और हमें फुल फील करते हैं। साथ ही साथ दोनों फाइबर का भी बहुत अच्छा सोर्स है और कॉम्प्लेक्स कार्ब इसमें अच्छे अमाउंट में होता है। तो ये हो गया हमारा रोटी और दही। और साथ में आपको लेनी है कोई भी एक सूखी सब्जी। आलू और अरबी की सब्जी को आपको अवॉइड करना है। इसकी जगह पे आप पालक की सब्जी ले सकते हैं, लौकी की सब्जी ले सकते हैं, तुरई, सेम, गोभी, पत्ता गोभी, कोई भी सब्जी जो भी आपके आसपास में अवेलेबल है वो आपको लेनी है, लेकिन उसमें आपको आलू यूज़ नहीं करने हैं। ठीक है, लंच प्लेट आपकी बन गई, एक सूखी सब्जी, दो चपाती और एक कटोरी दही। ठीक है, लंच आपका हो गया। लंच करने के आधे घंटे के बाद आपको लेना है एक कप ग्रीन टी। जी हाँ, कोई भी कंपनी का कोई भी ग्रीन टी आप ले सकते हैं। ग्रीन टी अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो कोई भी आप एक हर्बल ड्रिंक ले सकते हैं, जैसे गर्म पानी में आप आधा नींबू निचोड़ के आप पी सकते हैं, या फिर आप जीरे का पानी ले सकते हैं, अजवाइन का पानी ले सकते हैं या लौंग का पानी आप ले सकते हैं। कोई भी एक हर्बल ड्रिंक आपको ले लेना है, ठीक है। अब आ जाते हैं हमारे इवनिंग स्नैक्स पे। इवनिंग स्नैक्स में अभी आपको क्या करना है, इवनिंग स्नैक्स में आपको लेने हैं 30 ग्राम्स रोस्टेड मखाने। मखानों को आपको घर पे रोस्ट करना है, जो मार्केट में पैकेट में आते हैं ना रोस्टेड मखाने, वो आपको नहीं लेने हैं। उसमें पता नहीं कौन कौन से ऑयल का इस्तेमाल किया हुआ होता है, साथ में उसमें नमक भी बहुत ज़्यादा अमाउंट में होता है, जिससे वो सोडियम में काफ़ी हाई हो जाते हैं और आपको ब्लॉटेड फील कराते हैं। तो आपको जो मार्केट के पैकेट वाले मखाने होते हैं वो नहीं लेने हैं, बल्कि आपको कच्चे मखाने लेके आने हैं और घर पर आपको उनको ड्राई रोस्ट करना है बिना किसी भी घी या तेल का इस्तेमाल किए हुए, ठीक है। तो आपको लेने हैं 30 ग्राम मखाने, जो लगभग एक कप मखाने होते हैं, और साथ में यहाँ पे आपको लेना है एक glass chia water. Chia seed का वाटर आप कैसे रेडी कर सकते हैं, आधा चम्मच चिया सीड को आपको पानी में भिगो के रख देना है। ये पानी आप रूम टेम्परेचर का भी ले सकते हैं और अगर सर्दियों में आप फॉलो कर रहे हैं तो हल्का गुनगुना पानी भी आप ले सकते हैं। पंद्रह मिनट के लिए चिया सीड को पानी में भिगो के रख दीजिए और उसके बाद आपको इसको पी लेना है, ठीक है। तो आपके इवनिंग स्नैक्स में क्या हो गया, 30 ग्राम्स रोस्टेड मखाने प्लस एक ग्लास आपका चिया सीड वाटर, ठीक है, ये हो गया। अब आ जाते हैं हमारे डिनर पे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपको स्किप नहीं करना है। डेफिनेटली आपको टाइम से खाना है। टाइम क्या होता है, टाइम होता है कि जो भी आपका सोने का टाइम है उससे दो से ढाई घंटे पहले आपको अपना डिनर फिनिश कर लेना है। तो करीब सात से साढ़े सात बजे तक आपको अपना डिनर कर लेना चाहिए और दस बजे तक आपको सो जाना चाहिए। तो डिनर में आपको लेने हैं one bowl sauteed veggies. Sauteed veggies कैसे बनते हैं अगर आपको नहीं पता है तो इसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पे अपलोड की हुई है। इस तरीके का थंबनेल आपको दिया हुआ होगा, इसी वीडियो के लास्ट में मैं आपको इसका लिंक दे दूंगी, एक बार चेकआउट ज़रूर कीजिए। और ये आपको खाना है, ये जो सॉर्टेड वेजीज होती है ये फाइबर और प्रोटीन दोनों में ही बहुत ज़्यादा रिच होती है, आपको एकदम फुल वाली फीलिंग देते हैं। जो लेट नाइट क्रेविंग्स आपको होती है वो इससे नहीं होती क्योंकि इसमें फाइबर अच्छे अमाउंट में होता है, प्लस इसमें प्रोटीन भी हम अच्छे अमाउंट में ऐड करते हैं जिसकी वजह से आपको स्वीट की क्रेविंग भी नहीं होती है, ठीक है। तो ये हो गया आपका डे वन का पूरा प्लान, ठीक है। अब डिनर करने के आधे घंटे के बाद आपको फिर से एक कप ग्रीन टी लेना है और बस ये आपका दिन का लास्ट मील होगा, यानी जो आपकी ग्रीन टी होगी वो आपका लास्ट मील होगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा डे वन यहाँ पे कंप्लीट। अब आ जाते हैं हमारे डे टू पे। जब आप डे वन को पूरा इस तरीके से फॉलो करेंगे ना तो आप देखेंगे अगले दिन आपका पेट भी बहुत अच्छे से क्लियर होगा क्योंकि आपने बहुत अच्छे अमाउंट में फाइबर लिया हुआ है। अब आ जाते हैं हमारे डे टू पे। डे टू की जो शुरुआत आपको करनी है वो आपको करनी है दो ग्लास गुनगुने पानी के साथ, जिसमें आपको डालना है आधा नींबू का रस, ठीक है। यानी कि नींबू पानी से आपके दिन की शुरुआत हो गई। टाइमिंग मैं आपको पहले वाले दिन में बता चुकी हूँ, वही सेम टाइमिंग पे आपको सारी चीज़ें इस सेकेंड डे भी आपको लेनी है, ठीक है। तो नींबू पानी आपने पी लिया, छः बजे नींबू पानी पिया है। अब सात बजे अगेन आपको चार बादाम और एक वॉलनट, जैसे हमने एक दिन पहले खाया था, सेम आपको सेकेंड डे भी खाना है। सेकेंड डे के ब्रेकफास्ट में आपको लेना है एक मूंग की दाल का चीला और एक कटोरी दही।
दोनों ही चीज़ें मिलके प्रोटीन का बहुत अच्छा सोर्स हो जाती है, साथ ही साथ फाइबर भी अच्छी अमाउंट में होता है। मूंग की दाल one of the best meal है आपका weight loss करने के लिए और आपकी बॉडी में सारे न्यूट्रिशन को कंप्लीट करने के लिए। तो किसी ना किसी फॉर्म में मूंग की दाल को अपनी डाइट में आप ज़रूर रखिए। चीला बनाने के लिए आपको ग्रीन वाली मूंग की दाल यूज़ करनी है, जो अखा मूंग आता है, साबुत मूंग आती है, उसका इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो ये आपको और ज़्यादा बेनिफिट देती है। ठीक है, तो आपका ब्रेकफास्ट हो गया। ब्रेकफास्ट के बाद और लंच के पहले, लंच के आधा घंटा पहले अगेन आपको वन प्लेट सैलेड लेना है। अब यहाँ पे कुछ लोगों को लगेगा ये तो बहुत ज़्यादा खाने के लिए मिल रहा है, तो एक बार आप इसको फॉलो करके देखो, खाने के लिए भी मिलेगा, फुल भी आप रहोगे, भूख भी नहीं लगेगी और हंड्रेड परसेंट आपका weight loss भी होगा। ठीक है, तो आपने सैलेड ले लिया। अब आ जाते हैं हमारे लंच पे। सेकेंड डे के लंच में हमें लेनी है एक रोटी, जो हमने पहले दिन ली थी वही सेम रोटी भी आप ले सकते हैं, या अगर पहले दिन आपने रागी की रोटी ली थी तो आज आप बेसन की रोटी ले सकते हैं। और साथ में आपको लेना है एक कटोरी आपका ब्लैक वाले चना जो ग्रेवी वाला होता है उसकी सब्जी, प्लस आपको एक कटोरी दही लेना है। चना भी एनर्जी का बहुत बड़ा सोर्स है, प्रोटीन में काफ़ी रिच है, कॉम्प्लेक्स कार्ब्स का बहुत अच्छा सोर्स है। तो आपको सेकेंड डे ब्लैक वाला चना ग्रेवी की सब्जी जो होती है वो आपको बना के लेनी है। अगर आप जानना चाहते हो सब्जी आप कैसे बनाएंगे, कम ऑयल में कैसे बनाएंगे, तो देखो ब्लैक चना की रेसिपी तो अभी मेरे चैनल पर फिलहाल नहीं है, आगे मैं अपलोड कर दूंगी। लेकिन मैंने राजमा की रेसिपी शेयर करी हुई है, जिसका लिंक मैं आपको इसी वीडियो के लास्ट में दे दूंगी, उसको आप चेकआउट करना। जैसे हम लोग राजमा बनाते हैं सेम प्रोसेस में हम लोग ब्लैक चना बनाते हैं। तो कम ऑयल में weight loss के लिए आप कैसे इसको प्रिपेयर कर सकते हैं वो मैंने डिटेल में आपको बताया हुआ है, एक बार चेकआउट आप ज़रूर करना। ठीक है, तो ये हो गया आपका लंच। अगर ब्लैक चना आप पसंद नहीं करते हैं तो इसकी जगह पे आप राजमा भी ले सकते हैं, जो मैंने रेसिपी बताई हुई है सेम उसी प्रोसेस से बना के आपको एक कटोरी ये राजमा लेना है। ठीक है, तो ये हो गया आपका लंच। लंच के बाद अगेन आपको एक कप ग्रीन टी या तो कोई भी एक हर्बल ड्रिंक पीना है। आज के इवनिंग स्नैक्स में आपको लेना है फ्रूट, जिसमें या तो आप एक ऑरेंज लेंगे या तो आप एक गावा लेंगे, अमरूद या तो संतरा, जो भी आपको पसंद है या आपके आसपास अवेलेबल है या जो सीजनल है, इनमें से दोनों में से कोई भी एक चीज़ आपको लेना है। ठीक है, अब आ जाते हैं हमारे आज के डिनर पे। आज के डिनर में आपको लेने हैं ब्लैक चना की चाट, जिसको बनाना बहुत आसान है। आ, उबले हुए काले चने लीजिए, जो आपने सुबह के टाइम में काले चने उबाले ना, उसी में से एक कटोरी चने आप अपने लिए रख सकते हैं। ज़्यादा आपको तामझाम भी नहीं करना पड़ेगा, अलग से कुछ बनाना भी नहीं पड़ेगा। वही एक कटोरी काले वाले चने उबले हुए आपको लेने हैं, उसमें आपको थोड़ा सा प्याज ऐड करना है, थोड़ा सा टमाटर ऐड करना है, थोड़ी सी हरी मिर्ची ऐड कीजिए, नींबू का रस उस पर छिड़किए और आपके ब्लैक चने की शानदार चाट बनके तैयार है। ये आपको एक कटोरी खाना है, इससे भी आपको रात भर ना तो भूख लगेगी ना ही आपको क्रेविंग्स होंगे। ऊपर से चटपटा है तो आपको ऐसा भी नहीं लगेगा कि आप भूखे रह गए, आपने कुछ खाया नहीं है। अक्सर ऐसा होता है ना, हम लोग सूप सैलेड को देखते हैं तो देखते ही हमें लगता है यार कितना बोरिंग खाना है, नहीं खाना है यार, कब तक खाएंगे बोरिंग खाना। तो आपको खाना बोरिंग नहीं खाना है, बल्कि टेस्टी और चटपटा सा खाना है अपने हिसाब से बना के। ठीक है, तो ये आपके ब्लैक चने की चाट आपके डिनर में हो गई। इसके बाद आपको लेनी है एक कप ग्रीन टी और ये होगा आपके दिन का लास्ट मील।
अब बात करते हैं कि किन लोगों का वजन जल्दी तेज़ी के साथ में कम होगा। तो देखो, अगर आप पहले से कोई डाइट फॉलो कर रहे हैं तो आपका वजन उतनी तेज़ी के साथ में कम नहीं होगा, लेकिन आप पहले से कोई डाइट फॉलो नहीं कर रहे हैं, सडनली आपने आज से ही डिसाइड किया है कि मुझे अपना वेट लॉस करना है, तो डेफिनेटली विद इन टू डेज़ आपको बहुत बड़ा चेंज आपके वेइंग स्केल पर दिखाई देगा। ठीक है, तो आप देख लीजिए कि अगर आप पहली बार कर रहे हैं तो हंड्रेड परसेंट आपको रिजल्ट मिलेगा। पहली बार नहीं कर रहे हैं, पहले भी आपको डाइट फॉलो करते आ रहे हैं पिछले हफ्ते से या उसके पहले से, तो आपको रिजल्ट उतना ज़्यादा विजिबल नहीं होगा, लेकिन फ़ायदा आपको ज़रूर मिलेगा। तो आप इस डाइट प्लान को सिर्फ दो दिन फॉलो कीजिए और क्या रिजल्ट मिला मुझे कमेंट सेक्शन में नीचे ज़रूर बताइए, मुझे आपके कमेंट्स का वेट रहेगा। इसके अलावा और आप किस टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं वो भी आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, फिट रहिए। Thank you.